हेलो गुड मॉर्निंग बच्चों, welcome to Doubtnut live. तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? I am sure कि आप सब हो फिट एंड हेल्दी और पढ़ रहे हो बहुत अच्छे से। तो बच्चों आज की class जैसा कि आप देख रहे हैं हम कर रहे हैं बोर्ड स्पेशल और उसमें Most expected questions. तो आज का जो हमारा चैप्टर है वो है चैप्टर नंबर फिफ्टीन प्रोबेबिलिटी। इसके भी हम क्या करने वाले हैं, Most expected questions करने वाले हैं बच्चों। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं। और साथ ही साथ मैंने आपसे कल एक बात पूछी थी, थी आप आगे कैसे रिवीजन करना चाहते हैं, तो उसमें से कुछ बच्चों ने सैम्पल पेपर्स के बारे में कहा कि सैम्पल पेपर्स की रिवीजन करवाई जाए, है ना, कहा था ना कि सैम्पल पेपर के जो क्वेश्चंस हैं उनको रिवाइज करवाया जाए। तो बच्चों एक जो सैम्पल पेपर है पूरा तो हम एक दिन में तो रिवाइज नहीं कर सकते, बट सैम्पल पेपर स्टार्ट करेंगे तो कम से कम दो दिन तो एक सैम्पल पेपर को रिवाइज करने में लगेंगे ही लगेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं अपनी class की। तो सबसे पहले क्विज के साथ, जैसे कि आपको पता है कि डेली हम class की शुरुआत करते हैं क्विज के साथ। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों क्या है। फर्स्ट है प्रोबेबिलिटी ऑफ श्योर इवेंट। अगर कोई इवेंट श्योर है तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी? जीरो होगी, वन होगी, बिटवीन जीरो एंड वन रहेगी या फिर ग्रेटर देन टू रहेगी। तो बताइए कि अगर कोई इवेंट श्योर है तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी। चलिए चार ऑप्शंस में से बताइए बच्चों correct option, A B C D, चार ऑप्शन है आपके पास। चलिए नेक्स्ट है बच्चों हमारे पास, which of the following can't be the probability of an event. इनमें से कौन सी प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती? तो चार ऑप्शन है यहाँ पर, zero point eight, nine percent, minus two point three और फोर बाय फाइव। तो इन चारों में से बताइए कि कौन सी जो है वो प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती किसी भी इवेंट की। चलिए डन बच्चों, चलो इनके आंसर्स देखते हैं। फर्स्ट का है प्रोबेबिलिटी ऑफ श्योर इवेंट। तो हमेशा याद रखो कि अगर कोई इवेंट हो रहा है तो उसकी प्रोबेबिलिटी हमेशा क्या रहेगी, वन रहेगी। मतलब श्योर है तो वन और नहीं हो रहा तो ज़ीरो, ठीक है। तो नहीं अगर है, इम्पॉसिबल है तो ज़ीरो, और अगर बिल्कुल श्योर है तो वन। उसके बाद है बच्चों which of the following can't be the probability of an event. किस जो मतलब इनमें से कौन सी है जो प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती? तो नेगेटिव जो दे रखा है ना वो नेगेटिव प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती। प्रोबेबिलिटी जीरो और वन के बीच में ही लाई करेगी, या तो होगी या नहीं होगी, या उनके बीच में लाई करेगी कि होने की संभावना कितनी है, ठीक है। तो ये हुए बच्चों क्विज के क्वेश्चंस। अब फटाफट से देखते हैं हमारे पास जो ज़रूरी बात है वो, और वो है बच्चों क्लास इलेवेंथ का वी I P course, है ना। टेंथ के बाद आप बच्चे इलेवेंथ में जाओगे और कुछ बच्चे जो अलग अलग बोर्ड्स के हैं वो इलेवेंथ में हो भी गए हैं।
तो बच्चों इलेवेंथ class का आपका नया कोर्स एक एटीन मार्च से शुरू हो चुका है। इस कोर्स में क्या है, इस कोर्स में स्कूल एग्जाम में आपके अच्छे मार्क्स लाने के लिए एक फुल कोर्स होगा। साथ ही साथ ये एटीन्थ अप्रैल से शुरू हुआ है और एटीन्थ मार्च से शुरू हो चुका है और twentieth April twenty twenty two तक जाएगा बच्चों ये। इसके अलावा इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, maths, बायो और इंग्लिश को पढ़ाया जाएगा। और क्या क्या होंगे इस कोर्स में? इस कोर्स में देखो आपकी three to four classes a day, मतलब एक दिन में तीन से चार classes आपकी लगेंगी। साथ ही साथ सिक्स डेज अ वीक, पूरे छः दिन हफ्ते के ये classes होंगी आपकी। इसके अलावा बच्चों आपको homework, notes, slides and test मिलेंगे। साथ ही साथ weekly motivation and guidance session रहेगा और इसके अलावा reference book, previous years questions और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बैंक मिलेंगे। मतलब इतनी सारी चीज़ें मिलेंगी आपको इस कोर्स में। इसके अलावा ये कोर्स क्यों बेस्ट है? इस कोर्स में आपको पढ़ाएंगे वेल एक्सपीरियंस टीचर जिनको स्कूल टीचिंग का एक्सपीरियंस है। साथ ही साथ डाउट क्लियर जो होंगे आपके वो बहुत अच्छे से होंगे, उनका आपको वीडियो सॉल्यूशन मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा प्रैक्टिस के लिए homework, notes, important questions, previous years question, ये सारी चीज़ें बच्चों आपको मिलेंगी। साथ ही साथ सबसे कमाल की बात है वो है ड्यूअल टीचर्स, मतलब दो टीचर्स पढ़ाएंगे। कैसे पढ़ाएंगे? एक तो टीचर आपको class में क्या बहुत अच्छे से चीज़ें बताएगा और समझाएगा। अगर फिर भी आपके डाउट हैं बच्चों तो जब आप डाउट सेशन में लिखेंगे तो जो दूसरा टीचर है वो आपके डाउट्स को सॉल्व करेगा, ठीक है। इसके अलावा more than nine hundred classes with teachers, slides and daily homework और गाइडेंस सेशन होंगे जिसमें weekly session, exam related news, exam related strategy और मोटिवेशन सेशंस होंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बच्चों आपको इस कोर्स में मिलेंगी। ये हैं आपके टीचर्स जो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, maths और इंग्लिश पढ़ाएंगे, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स हैं आपको जो डिफरेंट सब्जेक्ट्स पढ़ाएंगे। साथ ही साथ बच्चों ये जो कोर्स है इसकी फ़ीस रहेगी टेन थाउजेंड रुपीज़, दस हज़ार रुपये इसकी क्या होगी फ़ीस रहेगी। और ये वन ईयर का फुल कोर्स होगा और इस फुल कोर्स में बच्चों physics, chemistry, maths, bio and English आप लोगों को पढ़ाई जाएगी। साथ ही साथ आपको अगर और जानकारी इस कोर्स के बारे में चाहिए तो बच्चों ये जो नंबर यहाँ दे रखा है ना, zero one two four seven one five eight two five zero, इस पे कॉल करके आप इस कोर्स के बारे में और भी जानकारी ले सकते हैं या फिर आप कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो बच्चों आपकी स्क्रीन पर अभी एक पोल आएगा और उस पोल के थ्रू आप हमें बताएंगे कि आप में से कितने बच्चे इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। चलिए बताइए कि क्या आप class eleventh V I P course को ज्वाइन करना चाहेंगे।
चलिए बताइए बच्चों कि क्या आप इस कोर्स को ज्वाइन करना चाहेंगे? चलिए ये हुआ इस कोर्स के बारे में बच्चों। अब हम बढ़ते हैं अपने किसकी तरफ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में हम कौन से कर रहे हैं, Most expected questions जो कि आपके एग्जाम के हिसाब से बहुत ज़रूरी हैं। हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो प्रोबेबिलिटी है। तो प्रोबेबिलिटी में आपको पता है कि प्रोबेबिलिटी कैसे निकालते हैं, नंबर ऑफ आउटकम्स फेवरेबल और number of all possible outcomes, मतलब जितनी संभावनाएं हो सकती हैं उसको नीचे रखेंगे और जितने पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं वो क्या आएंगे, ऊपर आएंगे। ठीक है, उसके बाद जो P equal to one, अगर कि वन है उसकी वैल्यू तो क्या कहेंगे उसको, सर्टेन इवेंट कहेंगे, और अगर ज़ीरो है तो बच्चों उसको कहेंगे इम्पॉसिबल इवेंट। अभी आपको बताया था कि ज़ीरो और वन के बीच में लाई करती है तो होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो नेगेटिव में कोई इसकी वैल्यू नहीं होती हमेशा, या तो ज़ीरो होगी या वन होगी या इसके बीच में लाई करेगी। ठीक है, तो अगर वन है तो मतलब सर्टेन की होगा ही होगा, और ज़ीरो है तो इम्पॉसिबल कि नहीं होगा। उसके अलावा है बच्चों जो प्रोबेबिलिटी है बताइए अभी ज़ीरो और वन के बीच में लाई कर रही है। इसके अलावा क्या है, कोई इवेंट अगर हमारे पास है तो उसमें संभावना होने और ना होने की, ये जो फॉर्मूला है ना P P E plus P E bar लगा लो या इसकी जगह डैश लगा लो, मतलब होने और ना होने की संभावना, ये इक्वल टू जो वन लिखा हुआ है ना, ये फॉर्मूला डायरेक्ट कई बार पूछा जाता है, ये आपके सैम्पल पेपर में भी था और हमने बताया भी था। ठीक है, तो इसको याद कर लो। जहाँ पर पी ई स्टैंड कर रहा है not E, तो E and E are called complementary event. तो इस फॉर्मूले को याद कर लो, होने और ना होने, मतलब हो, होना और ना होना दोनों मिलाकर क्या हुआ, वन हुआ। या फिर ऐसा भी पूछ सकता है जो पी ई है वो equal to one minus P E bar, वो फॉर्मूला आप अपने अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन इस एक चीज़ को याद रख लो। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट है हमारा first question, in a family of three children calculate the probability of having at least one boy. ठीक है, केस की प्रोबेबिलिटी निकालनी है हमें एटलीस्ट वन बॉय। तो हम पॉसिबिलिटीज देख लेते हैं पहले क्या क्या हो सकती हैं। फैमिली ऑफ थ्री चिल्ड्रन है, तीन उसमें चिल्ड्रन है, तो हमारे पास हम चलो सैंपल स्पेस देख लेते हैं पहले कि क्या होगा इसमें, तीन चिल्ड्रन में से क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। देखो ऐसा हो सकता है कि तीनों बच्चों में से तीनों के तीनों क्या हों, बॉयज़ हों, है ना, कितने हों, क्या हों, तीनों के तीनों बॉयज़ हों। या फिर ऐसा हो सकता है कि दो बॉय हों एक गर्ल हो, या फिर ये हो सकता है कि एक बॉय हो और दो गर्ल हो, या फिर ये हो सकता है कि तीनों के तीनों क्या हों, गर्ल्स हों। ठीक है, तो हमें क्या बतानी है, एटलीस्ट वन बॉय की प्रोबेबिलिटी बतानी है। तो भाई वन बॉय एटलीस्ट, तो इसमें कितना हो गया, वन टू और थ्री, ये तीन सिचुएशन ऐसी हैं जिनमें एटलीस्ट वन बॉय आ रहा है। तो अगर हमें इसकी प्रोबेबिलिटी बतानी हो, किसकी probability at least one boy की, तो हम क्या लिखेंगे इसमें, एटलीस्ट वन बॉय में कितने हैं इसमें पॉसिबल आउटकम्स? थ्री है और टोटल जो आउटकम है वो है बच्चों फोर, तो थ्री बाय फोर आ जाएगी इसमें एटलीस्ट बॉयज़ होने की प्रोबेबिलिटी। ठीक है, तो पी क्या आ जाएगा हमारे पास थ्री बाय फोर। ये हुआ फर्स्ट क्वेश्चन। इस तरह के क्वेश्चन आपके वन मार्क्स में आएंगे। उसके बाद है बच्चों सेकेंड। सेकेंड में है a letter of English alphabet is chosen at random. ठीक है, कोई एक लेटर है इंग्लिश अल्फ़ाबेट का, वो रैंडमली चूज कर लिया है। Determine the probability that chosen letter is consonant. अब इसमें ना प्रोबेबिलिटी में बच्चों आपको ये बहुत अच्छे से पता होना चाहिए कि कितने वॉवल्स होते हैं और कितने कॉन्सोनेंट होते हैं। अगर ये चीज़ें नहीं पता होंगी तो फिर आपको ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा। कॉन्सोनेंट याद नहीं है तो अगर वॉवल भी पता है तो उससे भी काम चल जाएगा। वॉवल्स आपके ए ई आई ओ यू होते हैं, तो ये कितने हुए? पाँच हुए। और जो टोटल लेटर्स होते हैं वो कितने होते हैं? छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स। तो अगर कॉन्सोनेंट नहीं पता तो छब्बीस में से ये पाँच माइनस करके देख लो कितने आ जाएंगे, ट्वेंटी वन, इक्कीस आ जाएंगे। तो इक्कीस क्या है? कॉन्सोनेंट्स हैं। ठीक है, क्या है? कॉन्सोनेंट्स। तो वही हमें क्या बतानी है? प्रोबेबिलिटी बतानी है। ठीक है, तो इसमें आप क्या लिख सकते हो? टोटल लेटर्स लिख सकते हो। टोटल जो लेटर्स होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स में वो होते हैं बच्चों ट्वेंटी सिक्स। ठीक है, कॉन्सोनेंट हो गए। यहाँ पे अब ऐसे कॉन्सोनेंट के लिए करने की ज़रूरत नहीं है कि आप ट्वेंटी सिक्स में से फाइव करके दिखाओ, आप सीधा लिख सकते हो ट्वेंटी वन। ठीक है, अब हमें क्या लिखना है? प्रोबेबिलिटी क्या होनी चाहिए? लेटर is a consonant, ये प्रोबेबिलिटी होनी चाहिए ना। तो हम क्या लिखेंगे? Probability of getting a letter that is a consonant. तो उसके लिए क्या लगाएंगे भाई? जो कॉन्सोनेंट है मतलब जितने भी पॉसिबल आउटकम्स होते हैं वो अपॉन में टोटल नंबर। तो पॉसिबल आउटकम्स ट्वेंटी वन और टोटल आउट टोटल कितनी है? ट्वेंटी सिक्स। तो ट्वेंटी वन बाय ट्वेंटी six क्या आ जाएगी इसकी प्रोबेबिलिटी। ठीक है, ये बना, ये भी वन मार्क के लिए इम्पोर्टेंट है। इसमें कई बार इस कॉन्सोनेंट की जगह बच्चों क्या पूछ लेते हैं? वॉवल पूछ लेते हैं। तो अगर वॉवल पूछ लेगा तो आप फाइव लगा देना उसकी जगह। ठीक है, ये बना हमारा सेकेंड क्वेश्चन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है बच्चों ये हमारा A card is drawn at random from a well-shuffled pack of fifty-two playing cards. Find the probability of getting neither a red card nor a queen. यानी कि हमें प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि ना तो उसमें रेड कार्ड हो और ना ही हो क्वीन। ठीक है, अब ये तो हमें पता है कि छब्बीस कार्ड जो हैं वो क्या होते हैं? रेड होते हैं। छब्बीस कार्ड रेड होते हैं और उन छब्बीस कार्ड में क्वीन भी होती है, है ना, चार क्वीन होती हैं टोटल। तो दो क्वीन जो रेड हैं वो तो रेड के साथ ही निकल जाएंगी, लेकिन दो क्वीन और बचेंगी जो कि किस में है? ब्लैक कार्ड्स में है। किस में है वो? ब्लैक में। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, लिख लेते हैं। देखो पहले टोटल कार्ड्स लिख लो, आप भी ना कमेंट बॉक्स में फटाफट से अपने अपने आंसर्स बता सकते हो, या फिर आप मुझे ये बता सकते हो कि अगर हम रेड कार्ड्स और क्वीन को निकाल दें तो कितने कार्ड्स बचेंगे, ये बता दो जल्दी से। तब तक मैं लिख लेती हूँ यहाँ पर टोटल कार्ड्स जो बचे हैं, मतलब टोटल कार्ड जो हैं हमारे पास वो हैं फिफ्टी टू। रेड कार्ड्स जो हैं बताओ ज़रा कमेंट बॉक्स में बताइए आप लोग कितने होते हैं रेड कार्ड्स, हाफ हाफ होते हैं ना, तो कितने बने फिर हाफ कर देंगे तो इसका कितने बन जाएंगे, ट्वेंटी सिक्स। चलो ट्वेंटी सिक्स कार्ड्स हो गए रेड, और उन ट्वेंटी सिक्स में दो क्वीन भी चली गई जो कि क्या होती हैं, रेड होती हैं। अब दो क्वीन और बची हैं जो किस में हैं, ब्लैक में, यानी कि जो ब्लैक बच गए ना ट्वेंटी सिक्स, उसमें से भी हमें क्या लेनी है, दो क्वीन लेनी है। तो भाई क्वीन देखें अगर हम, क्वीन होती हैं टोटल चार होती हैं क्वीन अगर हम देखें तो क्वीन टोटल चार हैं, और अगर ब्लैक क्वीन की हम बात करें तो वो दो हैं। ये आपको बताने के लिए लिख रही हूँ मैं कितनी है, ब्लैक क्वीन दो है। तो हमें तो ऐसे चाहिए ना जिसमें रेड भी ना हो और क्वीन भी ना हो, है ना, क्या हो, रेड भी ना हो और क्वीन भी ना हो। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, देखो नाइदर रेड, क्या लिखेंगे, नाइदर रेड नोर क्वीन। उसके लिए हम क्या करेंगे, टोटल कार्ड्स हैं फिफ्टी टू और उसमें से बच्चों जो हमारी टोटल रेड कार्ड्स हैं सिक्सटी वन प्लस जो दो हमारे पास क्या है ब्लैक क्वीन है वो माइनस कर देंगे, मतलब फिफ्टी टू में से हम माइनस करेंगे ट्वेंटी एट। ठीक है, कितने माइनस कर देंगे ट्वेंटी एट, तो ये बन जाएगा ट्वेंटी फोर। कितना बन जाएगा ट्वेंटी फोर। तो अब ट्वेंटी फोर जो है वो है हमारे पॉसिबल आउटकम्स। ठीक है, वो क्या है हमारे पॉसिबल आउटकम्स। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, probability of getting neither a, क्या लिखेंगे, neither a red nor a nor a queen. तो इसके लिए बच्चों क्या लिखेंगे हम, इसके लिए लिखेंगे ट्वेंटी फोर अपॉन में कर देंगे फिफ्टी टू। ट्वेंटी फोर upon में फिफ्टी टू किससे कैंसिल हो जाएगा, फोर से कैंसिल हो जाना चाहिए, फोर सिक्स ज़ा और ये फोर वन ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो सिक्स बाय थर्टीन इसकी क्या आ जाएगी, प्रोबेबिलिटी आ जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर किस बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, देखो मेन चीज़ जो ध्यान रखनी है वो ये कि जो रेड ट्वेंटी सिक्स आ गए हैं उसमें दो क्वीन जो रेड हैं वो शामिल हैं, हमें दो ब्लैक वाली लेनी है क्योंकि टोटल जो है वो फोर होती है ना, तो दो रेड हो गई दो ब्लैक हो गई, तो ट्वेंटी सिक्स में ये ऐड करके इसमें से माइनस कर देना। ठीक है, तो ये आपके आ जाएंगे पॉसिबल आउटकम्स। ठीक है, ये बना हमारा थर्ड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा जाता है क्योंकि इसमें गड़बड़ बच्चे क्वीन वाली करते हैं, तो ध्यान रखोगे तो हालांकि ऐसा भी नहीं है कि बहुत मुश्किल सा कुछ टास्क बच्चों ये समझ नहीं आएगा, बट ध्यान रखने वाली बात है मेन तो। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास A box contain cards numbered six to fifty. A card is drawn at random from the box. मतलब एक बॉक्स है और उसमें जो कार्ड है वो नंबर सिक्स से लेकर पचास तक है, ठीक है। Calculate the probability that uh, drawn card has number which is a perfect square. मतलब हमें क्या निकालनी है, उसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है जो कि कार्ड निकल कर आए वो क्या हो, एक परफेक्ट स्क्वायर हो, ठीक है। अब सिक्स से फिफ्टी तक के बीच के कितने कार्ड हुए, बीच में जिसमें कि नंबर सिक्स तो इंक्लूड है ही, खुद भी है, तो छः से लेकर पचास तक टोटल कार्ड्स कितने होंगे पहले वो हमें देखना पड़ेगा। यहाँ से यहाँ से कई बार ना टोटल कार्ड्स में भी बच्चे क्या कर जाते हैं, गलती कर जाते हैं। वो क्या करते हैं, फिफ्टी में से सिक्स माइनस कर देते हैं, और फिफ्टी में से सिक्स माइनस किया तो कितना बचा भाई, फोर्टी फोर बचा, फोर्टी फोर लिख देते हैं टोटल। लेकिन यहाँ पर लिखोगे ना card number six to fifty है तो सिक्स भी इंक्लूड है, ठीक है। तो आप फिफ्टी में से फाइव माइनस करोगे, सिक्स तो इसमें क्या है, इंक्लूड है, फिफ्टी में से फाइव माइनस करना, फोर्टी फाइव बचेंगे आपके टोटल कार्ड्स, ठीक है। तो टोटल कार्ड्स हम निकालें यहाँ से, टोटल कार्ड्स, तो टोटल कार्ड्स के लिए हम निकालेंगे फिफ्टी में से फाइव माइनस करेंगे, या तो फाइव माइनस कर दो, नहीं तो कई बार हम माइनस सिक्स करके प्लस वन भी कर देते, तो बात एक ही बनती है, उससे आता फोर्टी फाइव ही है, क्योंकि सिक्स तो हमने नंबर माइनस करे आया फोर्टी फोर, फिर जो कार्ड सिक्स है वो खुद भी इंक्लूड है, तो चाहो तो क्या लिख दो, fifty minus six plus one कर दो, नहीं तो आप सीधा कर सकते हो अगर आपको समझ आ गया है, फिफ्टी माइनस फाइव उसको लिख सकते हो फोर्टी फाइव, मतलब टोटल हमारे कार्ड पास जो कार्ड्स हैं वो क्या हैं, फोर्टी फाइव है। अब हमें क्या लिखाना है, परफेक्ट स्क्वायर। अब देखो परफेक्ट स्क्वायर कितने हैं, परफेक्ट स्क्वायर कमेंट बॉक्स में बताओ जरा कितने हैं परफेक्ट स्क्वायर। सिक्स के बाद वाले लेने, उससे पहले नहीं लेना, वैसे भी उसके पहले तो एक फोर ही बनता है और फोर तो इसमें आएगा नहीं क्योंकि सिक्स से स्टार्ट है। तो परफेक्ट स्क्वायर हुए हमारे नाइन हो गए बच्चों, थ्री का, फोर का सिक्सटीन हो जाएगा, फाइव का ट्वेंटी फाइव हो जाएगा और सेवन का फोर्टी नाइन हो जाएगा। तो टोटल स्क्वायर कितने हुए, वन टू थ्री फोर, एक और रह गया इसमें थर्टी सिक्स, सिक्स का रह गया और फिर सेवन का हो जाएगा, ठीक है। तो जितने भी नंबर है उन सब का लिख लो, थर्टी सिक्स हो गया, फोर्टी नाइन, तो one two three four five बन गए। तो प्रोबेबिलिटी क्या लिखोगे, probability of getting a perfect square कितनी बन जाएगी, ठीक है। इस नंबर का ध्यान रखना है फोर्टी फाइव का, बार बार बता रही हूँ। अ परफेक्ट स्क्वायर बच्चों क्या बनेगी यहाँ से, पॉसिबल आउटकम्स हमारे कितने हो गए, one two three four five, five, और टोटल आउटकम हमारे हो गए हैं फोर्टी फाइव। कैंसिल करेंगे तो ये आ जाएगी वन बाय नाइन, कितने आ जाएगी, वन बाय नाइन, तो ये बनी यहाँ से, ठीक है। तो एक बार फिर से सुन लो, इसमें नंबर बच्चों सिक्स टू फिफ्टी है, तो इसमें क्या करना है आपको, सिक्स से फिफ्टी कार्ड देखने कितने होंगे, सिक्स को इंक्लूड करना है, तो टोटल बनेंगे आपके पास फोर्टी फाइव।
फिर आपको देखना है कि सिक्स और फोर्टी फाइव के बीच में, सिक्स और फिफ्टी के बीच में नंबर जो है कार्ड के, उसमें कितने स्क्वायर नंबर एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो वो हमारे पास बच्चों फाइव कर रहे हैं, तो हमने फाइव अपॉन फोर्टी फाइव लिखा, वन बाय नाइन आ गया। ये बना हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर। देखो क्वेश्चन आपके आएंगे इजी प्रोबेबिलिटी में, ऐसा नहीं है कि कोई डिफिकल्ट आएगा, लेकिन अगर आप नहीं उसको समझ पाए कि भाई क्या दे रखा है और क्या वो पूछना चाह रहा है, थोड़ा सा तो कंफ्यूज करके देगा ही एग्जामिनर, ऑब्वियसली उसका काम है कंफ्यूज करना, बट आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे है हमारे पास यहाँ पे a number is chosen at a random from the number. एक नंबर को लिया गया है, कौन कौन से नंबर है से लिया गया, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three. What will be the probability that square of this number is less than or equal to one? Square of number is less than or equal to one. Square, probability that square of the number. अब देखो यहाँ पर हम टोटल आउटकम्स देखें तो कितने हमारे पास, one two three four five six seven, ठीक है। तो टोटल आउटकम्स तो हमारे पास कितने आ गए, सेवन आ गए। अब इनका स्क्वायर देख लेते हैं, ठीक है, स्क्वायर सबका देख लेते हैं। माइनस थ्री का स्क्वायर करोगे, square of numbers, square of numbers कर लेते हैं, तो देखो माइनस थ्री का स्क्वायर किया, क्या आएगा, थ्री आएगा। उसके बाद माइनस टू का स्क्वायर करोगे, ये क्या बनेगा, टू बनेगा। माइनस वन का स्क्वायर करोगे, ये वन बनेगा। फिर बच्चों ज़ीरो का स्क्वायर करोगे ज़ीरो, फिर क्या करोगे, वन का स्क्वायर, वन क्या है, पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव का स्क्वायर करो या नेगेटिव का स्क्वायर, हमेशा ही क्या आता है, पॉजिटिव आता है, ठीक है। स्क्वायर तो क्या आएगा, स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव आता है, तो हम लिखेंगे यहाँ वन का स्क्वायर तो बनेगा बच्चों वन, और फिर टू नेगेटिव का स्क्वायर करो या पॉजिटिव का वन ही रहना है, यहाँ पर लिख देते हैं थ्री का स्क्वायर, ये बना नाइन। अब वो कह रहा है कि ऐसे स्क्वायर जो लेस देन और इक्वल टू वन हो, तो कौन कौन से लेस देन और इक्वल टू वन है बताओ। एक तो लेस देन और इक्वल टू वन, एक तो ये हो गया वन के इक्वल, एक ये हो गया वन के इक्वल, और ये लेस देन वन के इक्वल। तो पॉसिबिलिटीज कितनी हो गई, थ्री हो गई। कितनी हो गई, फ्री थ्री हो गई, और टोटल कितने हैं, सेवन है। तो क्या लिखेंगे हम यहाँ से, प्रोबेबिलिटी ऑफ नंबर क्या लिखेंगे, square of number less than one. क्या लिखेंगे, square of number less than one, square of number less than और क्या लिखेंगे, इक्वल टू, इक्वल भी दे रखा है ना वन, ये हो जाएगी हमारे पास थ्री बाय सेवन। क्या हो जाएगी, थ्री बाय सेवन। तो स्क्वायर ऑफ नंबर जो कि क्या हो, वन से छोटे हो, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वो थ्री बाय सेवन आ जाएगी। ठीक है, इसमें सिर्फ स्क्वायर कर करके देखने थे आपको, फिर आपके पास आंसर आ जाता है इसका। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं बच्चों। चलो अभी तक जो हमने फाइव क्वेश्चन किए हैं उसमें किसी को कोई डाउट, किसी क्वेश्चन में कुछ पूछना हो जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ एक बार कि अगर जो भी पिछले फाइव क्वेश्चन है उसमें किसी को कुछ पूछना हो तो। वैसे तो ईजी है, अगर पूछना भी होगा कमेंट बॉक्स में तो आप लिख दो, नेक्स्ट class में हम डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, चलिए, if two different dice are rolled together calculate the probability of getting an even number on both the dice और that the sum of number appearing on the two dice is five. तो यहाँ पर क्या है बच्चों, दो डाइस है, मान लो हमने ये एक डाइस बना ली और इसके साथ ही है एक और दूसरी डाइस। ठीक है, इन दोनों डाइस को क्या किया है, एक साथ रोल आउट किया है। अब वो कह रहा है कि getting an even number on both the dice, कि क्या प्रोबेबिलिटी होगी कि दोनों ही डाइस के ऊपर क्या आए, इवन नंबर आए, या फिर sum of number appearing on both the dice is five, और दोनों डाइस के ऊपर ऐसा नंबर आए जिनका सम फाइव हो, ये हमें बताना है। ठीक है, तो देखो इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटीज होती हैं, हो सकती हैं। सबसे पहले तो हम वो लिख लेते हैं, अगर टू डाइस को रोल किया जाता है इवन नंबर के केस में, अगर इवन नंबर हो दोनों डाइस पे तो क्या क्या पॉसिबिलिटी बनेगी। Two dice roll, two dice can throw as six into six, मतलब थर्टी सिक्स वेज से हम उसको रोल डाउन कर सकते हैं। ठीक है, अब पॉसिबिलिटी क्या होगी इवन नंबर आने की, ये देखो इवन नंबर क्या आने की, even number on both the dice, both the dice, दोनों डाइस पर इवन नंबर आए तो क्या हो सकता है। देखो ये थर्टी सिक्स वेज हमने अपनी class में किए थे कि कैसे भाई एक डाइस पर एक आए, फिर दूसरी पर सिक्स आ जाए, फिर एक पर ही एक रहे, दूसरी पर फाइव आ जाए, फोर आ जाए, थ्री आ जाए, टू आ जाए, वन आ जाए, इस तरह से पूरी एक अरेंजमेंट हमने अपनी class में की थी। उसके बाद दो हैं, दूसरी पे दो आ जाए, फिर one two three four five ऐसे सिक्स, तो सिक्स इंटू सिक्स टोटल कितने वेज बन जाते हैं, थर्टी सिक्स वेज बन जाते हैं। तो इवन आने की पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या हो सकती हैं ये हम देख लेते हैं। देखो मान लेते हैं कि फर्स्ट डाइस पर टू है तो सेकंड डाइस पर भी टू आए, फर्स्ट डाई पर टू है सेकंड डाइस पर क्या आ जाए, फोर आ जाए, फर्स्ट डाइस पर टू है सेकंड डाई पर सिक्स आ जाए। एक तो ये हो सकता है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि फर्स्ट डाइस पर फोर हो, दूसरी पर टू, फिर इस पर फोर आ जाए, इस पर फोर आ जाए, फिर क्या हो जाए, एक पर फोर और दूसरी पर सिक्स आ जाए।
या फिर ये हो सकता है कि सिक्स हो और टू आ जाए, सिक्स है तो फोर आ जाए, और सिक्स है तो क्या आ जाए, सिक्स आ जाए। तो ये पॉसिबल आउटकम्स हो सकते हैं। और ये कितने हुए, three into three nine ways हो गए। कितने वेज हो गए, नाइन वेज हो गए, यानी कि थर्टी सिक्स में से नाइन वेज ऐसे हो गए जिसमें कि जो प्रोबेबिलिटी है दोनों डाइस पर इवन नंबर आने की हो। तो यहाँ से हम निकालें प्रोबेबिलिटी, क्या निकालें, probability of getting even number. क्या निकालें, probability of getting even number. तो पॉसिबल आउटकम्स नाइन है, टोटल आउटकम्स थर्टी सिक्स हो गए, तो ये हो जाएगा one upon four, one by four यहाँ से बन जाएगा आंसर यहाँ से। दूसरे पार्ट में हमें क्या करना है, जब दोनों के ऊपर क्या बने, फाइव आए, दोनों के ऊपर क्या आ जाए यहाँ से, that the sum of number appearing on both the dice is five. तो दोनों पे फाइव आने की पॉसिबिलिटीज क्या क्या हो सकती हैं, दोनों पर फाइव आने की पॉसिबिलिटीज, जब सम उनका फाइव आए तो हम क्या लिखा सकते हैं, सम is five. क्या होना चाहिए, सम फाइव होना चाहिए। तो क्या क्या पॉसिबिलिटी बन सकती हैं, फर्स्ट पर टू हो, सेकंड पर बच्चों थ्री हो जाए, या फिर क्या हो जाए, उल्टा हो जाए, पहले पर थ्री आ जाए दूसरे पर टू हो जाए, या फिर ये हो सकता है कि वन हो जाए और फोर हो जाए, या फिर क्या आ सकता है फोर हो जाए और वन हो जाए। तो ये चार पॉसिबिलिटीज आ गई, ठीक है, सम बनने की, कि अगर हमारे पास ये बच्चों एक डाइस है ये वाली और इसके साथ में है दूसरी डाइस, तो दोनों के ऊपर का जो सम है वो क्या आए, फाइव। चार पॉसिबिलिटीज हो गई। तो probability of getting sum as five क्या आ जाएगा, पॉसिबल आउटकम्स हो गए हमारे फोर और टोटल आउटकम्स थे थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा वन बाय नाइन। तो वन बाय नाइन हमारा क्या आ जाएगा, यहाँ से आंसर आ जाएगा, ठीक है। इजी पीजी, प्रोबेबिलिटी के नंबर फुल समझना। और मैं तो ये कहूँगी जो स्टेटिस्टिक है और प्रोबेबिलिटी है बच्चों, ये आपके ग्यारह नंबर की बनती है, दस से ग्यारह नंबर, तो ये नंबर तो पक्के ही है, क्योंकि स्टेटिस्टिक्स में भी आपका फार्मूला याद हो तो कुछ नहीं कटता उसमें नंबर, और प्रोबेबिलिटी में भी आपने अगर समझ लिया है तो इसके नंबर भी पक्के होते हैं, ठीक है। और दस नंबर कोई कम नंबर नहीं है आपके एग्जाम के हिसाब से। चलो आगे देखते हैं। आगे हमारे पास the probability of selecting a rotten apple randomly from heap of nine hundred apple, मतलब कि प्रोबेबिलिटी क्या होगी, रोटन का मतलब होता है सड़े हुए एप्पल्स की, किसमें से, नाइन हंड्रेड एप्पल्स में से। अच्छा, प्रोबेबिलिटी तो दे रखी है, नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स बताने हमें कि सड़े हुए एप्पल कितने होंगे। अगर probability zero point one eight है तो भाई यहाँ पर सीधा सा फॉर्मूला लगाना है हमें, ठीक है। कई बार इस तरह से भी पूछ लिया जाता है, ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है वैसे। इसमें हम क्या निकालते हैं, फॉर्मूले में क्या लगाते हैं, प्रोबेबिलिटी लगाते हैं ना, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ क्या लगा दें, रोटन एप्पल्स लगा दें, ठीक है, क्योंकि वो हमारे पास गिवन है। फिर हम क्या निकालेंगे, नंबर ऑफ एप्पल्स, Number of rotten apples, number, ये फॉर्मूला है, ठीक है, नंबर ऑफ रोटन एप्पल मतलब number of possible outcomes upon में टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स, मतलब वो क्या हो गए, टोटल नंबर ऑफ एप्पल्स। तो टोटल नंबर ऑफ एप्पल्स मतलब टोटल आउटकम्स और नंबर ऑफ रोटन एप्पल मतलब जितनी पॉसिबिलिटीज है वो। तो रोटन एप्पल्स की प्रोबेबिलिटी दे रखी है बच्चों यहाँ से ज़ीरो पॉइंट वन एट और नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स है, नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स वो हमें निकालने हैं, नंबर ऑफ रोटन एप्पल्स, ठीक है, रोटन एप्पल्स, और नीचे हम लिख देंगे बच्चों क्या, नाइन हंड्रेड, क्योंकि नाइन हंड्रेड टोटल है। यहाँ इससे मल्टीप्लाई कर दो, ये बन जाएगा एटीन बाय हंड्रेड कर देंगे, डेसिमल हटाकर नाइन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, वो हमारे पास आ जाएंगे number of rotten apples. Rotten apple मतलब सड़े हुए या खराब एप्पल। जीरो से जीरो, जीरो से जीरो कैंसिल करेंगे, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, तो वही टू लिख दिया बच्चों, नाइन वन ज़ा नाइन और seven six, one hundred sixty two, मतलब नंबर ऑफ रोटन एप्पल जो हुए, मतलब जो खराब एप्पल निकले नाइन हंड्रेड में से, वो हमारे पास आ गए सिक्सटी टू। इस लाइन को सीधा करके लिख लेना कि number of rotten apples equal to one hundred sixty two, ठीक है। तो इस तरह से भी कई बार क्या होता है, पूछ लिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास three distinct coins are tossed together, find the probability of getting at least two head और at least at most two head. वो कह रहे हैं कि थ्री डिफरेंट कॉइन्स को टॉस किया गया है, थ्री कॉइन्स है, थ्री कॉइन्स है, तो थ्री कॉइन्स को अगर टॉस करेंगे तो क्या क्या पॉसिबिलिटीज बन सकती हैं। देखें ज़रा टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स देख लेते हैं ज़रा क्या है, क्या क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। ऐसा हो सकता है हमारे पास कि दोनों पर हेड हो, फिर एक पर टेल आ जाए, फिर या फिर क्या आ जाए, हेड टेल हेड हो जाए, या फिर टेल हेड हेड हो जाए, या फिर तीनों पर हेड हो जाए, ठीक है। और क्या बन सकती हैं भाई, तीनों पर टेल बन सकती हैं, या फिर हमारे पास क्या बन सकती हैं, हेड बन सकती हैं, या फिर और क्या हो सकती हैं, टी एच एच हो सकता है, दो पर आ जाए, और क्या आ जाए, और क्या बन सकता है भाई, टी एच टी हो सकता है और एच टी एच हो सकता है। मतलब कहने की बात यह है कि हमारे पास जो पॉसिबल आउटकम्स हैं वो one two three four five six seven eight nine और टेन, कितने बने, वन, ये रिपीट हो गया शायद एक, this one, और चलिए one two three four five हुए हमारे पास, उसके बाद सिक्स सेवन और कितने हो गए, एट हो गए।
चलिए ये बने हमारे पास पॉसिबल आउटकम्स। अब पॉसिबल आउटकम्स है वो कह रहे हैं कि एटलीस्ट दो हेड हो। क्या हो? एटलीस्ट दो हेड हो। तो भाई एटलीस्ट दो हेड वाले हमारे पास कहाँ पर हैं? एटलीस्ट दो हेड, एक ये हो गया, एक हमारे पास ये आ गया, और एक ये हो सकता है हमारे पास, ये भी हमारे पास ये है, और एक हमारे पास कौन सा है भाई? चलो इसमें क्या है, देखो दो हेड हो एक टेल हो, हेड टेल, फिर दो हेड तीन हेड, तीनों टेल है हमारे पास, एक हेड और दो टेल, और भाई दो हेड एक टेल भी आ गया, और क्या रह गया? टेल हेड हेड, ये भी हो गया, टेल हेड टेल ये भी आ गया, और हेड टेल हेड और head tail tail, one two three four five six seven, और एक एट्थ भाई हमारा कौन सा बचा है देखें, T H H H T हो गया, टी टी हो गया, और H H T, total number of outcomes यहाँ पर आएगा हमारा हेड ये और एक ये H T H T H T H H, और तीनों एच तीनों टेल भी आ गई, दो हेड दो टेल भी आ गए, और क्या बन सकता है भाई बच्चों बताइए जल्दी। Tail head head H H T T, दो हेड, हाँ ये आ गए, एटलीस्ट टू का है ना, तो इसमें दो आ गए, इसमें दो, इसमें ये तीन भाई हेड है, इसमें दो तो हैं ही एटलीस्ट। तो हमारे पास क्या बचे, टेल, और चार कौन से बच गए हमारे पास, टी एच, ठीक है। चार हेड वाले थे, यहाँ पर ये वाला भी था, ये मुझे दिखाई नहीं दे रहा था बाई चांस, तीनों एच लगे हुए हैं तो दो एच इसमें भी हैं, तो ये हमारे पास ऑप्शन आ गए, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी क्या क्या आ गई यहाँ से, प्रोबेबिलिटी क्या, at least two, at least two head, at least two head आने की आपने देखा कितनी, फोर है और टोटल है एट, तो वन बाय टू बन गई, ठीक है। अब कह रहा है कि एट मोस्ट टू हेड आने की, सेकेंड पार्ट में क्या कह रहा है, एट मोस्ट टू पार्ट आने की। तो एट मोस्ट टू का मतलब क्या हुआ, एट मोस्ट टू का मतलब हुआ कि टू तो हुई लेकिन जिसमें वन है वो भी कैलकुलेट हो जाता है इसमें। तो इसमें देखें तो बच्चों कौन कौन से बनेंगे हमारे, चार तो ये आ ही गए, उसके अलावा पाँच, छः और सात, तीन और है। एट मोस्ट में देखो, एटलीस्ट में तो आप सिर्फ क्या लगाओगे वो कि कम से कम दो तो हो, तो दो तो चार में है, एक इसमें, इसमें और इसमें और इसमें, चार में है तो चार अपॉन आठ लिख दिया हमने, वन बाय टू आ गया। अब वो कह रहा है कि एट मोस्ट टू हो, तो एट मोस्ट वाले में आप क्या करोगे, टू वाले भी काउंट करते हैं और वन वाले भी करोगे, तो टोटल ये सेवन हो जाएंगे आपके पास, ठीक है। ये वाले जो ये, ये और ये भी ले लोगे आप, इसमें तीन और ले लोगे, तो probability of at most two heads आपके पास आ जाएगी सेवन बाय एट। क्या हो जाएगी, सेवन बाय एट। इसमें आप क्या क्या ले लोगे, फिर से लिख दें, इसमें आप ये वाले शामिल करोगे, ये वाले भी इसमें शामिल कर लोगे, ये, ये और ये, ठीक है, तो सेवन हो जाएंगे टोटल। ये तो रहेंगे ही, साथ ही साथ आप क्या ले लोगे, ये तीन और शामिल कर लोगे। तो ये बना बच्चों हमारे पास एट मोस्ट का और एटलीस्ट का। उसके बाद बढ़ते हैं आगे। From a pack of fifty two cards, क्या करेंगे, from a pack of fifty two cards हमारे पास queen, kings of red colour are removed. यहाँ से भी क्या कर दिए हैं, कार्ड्स में से जैक को, क्वीन को और किंग्स को रेड कलर के जो है उनको रिमूव कर दिया गया है। From the remaining a card is drawn at random, find the probability that drawn card is a black king, a black card of a card of red colour और a card of black colour. सबसे पहले तो कार्ड निकाल लेते हैं कि टोटल कार्ड हमारे पास यहाँ से कितने बचे, क्या क्या हमने रिमूव करा है यहाँ से, ठीक है।
चलो टोटल कार्ड्स तो हैं हमारे पास कितने, बावन। टोटल कार्ड्स हैं हमारे पास बावन। कार्ड्स जो रिमूव कर दिए गए हैं वो हैं हमारे पास जैक, क्वीन और किंग्स ऑफ रेड कलर्स। तो रिमूव्ड कार्ड अगर हम निकालें तो रिमूव्ड कार्ड बच्चों हमारे पास आ गए यहाँ से दो तो जैक आ जाएंगे, रेड कलर की बात हो रही है ना, दो क्वीन आ जाएंगी और दो किंग आ जाएंगे। तो टोटल जो कार्ड रिमूव होंगे रेड कलर के वो सिक्स हो जाएंगे। तो कार्ड्स लेफ्ट अगर हम निकालें या फिर रिमेनिंग कार्ड निकालें, क्या निकालें, रिमेनिंग कार्ड, तो कितने बनेंगे माइनस करके बताओ जरा कमेंट बॉक्स में भाई, छोटी छोटी चीज़ें तो लिखते जाओ, बताओ जल्दी। रिमेनिंग कार्ड निकालने हैं हमें, तो रिमेनिंग कार्ड कैसे निकालेंगे? रिमेनिंग कार्ड के लिए जो टोटल कार्ड है बावन, उसमें से सिक्स माइनस कर देंगे, माइनस करने से ये बचेगा हमारे पास छियालीस। तो छियालीस कार्ड्स हमारे पास बचे। अब वो कह रहा है कि ब्लैक किंग, ठीक है, ब्लैक किंग, अब ब्लैक किंग कितने होते हैं, दो होते हैं, तो possibilities of getting black king, ठीक है, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग क्या लिखेंगे, ब्लैक किंग। तो भाई ब्लैक किंग तो बच्चों कितने हुए, ये सारे कार्ड्स हमारे पास होते हैं टू और टोटल निकले हमारे पास कितने, छियालीस, तो मतलब वन और ये आ जाएगा टू, तो वन अपॉन ट्वेंटी थ्री यहाँ से possibility of getting black king आ गया। दूसरा वो कह रहा है हमें कि क्या निकालना है, number of a card of red colour, red colour का कार्ड। अब रेड कलर के कार्ड को अगर हम देखें तो देखो जो टोटल कार्ड्स होते हैं वो बावन होते हैं, जिसमें से छब्बीस रेड हो गए और छब्बीस क्या हो गए यहाँ से ब्लैक हो गए, ठीक है। तो अगर मैं कहूँ कि छब्बीस हमारे पास रेड हैं, लेकिन इस छब्बीस रेड में से सिक्स तो निकाल ही दिए ना, दो को जैक निकाल दिए, दो क्वीन निकाल दी, दो किंग निकाल दिए, तो सिक्स रिमूव करके यहाँ से कितने बचे हैं, ट्वेंटी रेड कार्ड बचे हैं, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ से नंबर ऑफ रेड कार्ड्स निकालूं, नंबर ऑफ रेड कार्ड्स, तो वो आ जाएंगे बच्चों टोटल छब्बीस होते हैं, लेकिन सिक्स हम निकाल चुके हैं तो ट्वेंटी कार्ड्स बचेंगे जो रेड कलर है। अब possibility of getting red card कितनी आ जाएगी, जितने बचे हैं वो कितने बचे हैं ट्वेंटी, और टोटल जो हमारे पास कार्ड है वो है फोर्टी सिक्स। डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा टेन और ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, तो टेन बाय ट्वेंटी थ्री आ गया। उसके बाद थर्ड में वो कह रहा है कि possibility of getting black card, तो ब्लैक में से तो कोई रिमूव हुआ ही नहीं, ब्लैक के तो सारे ही बचे हुए हैं, तो possibility of getting black card क्या हो जाएगा, पहले नंबर ऑफ ब्लैक कार्ड्स लिख लेते हैं, क्या हो जाएगा नंबर ऑफ ब्लैक कार्ड्स। तो नंबर ऑफ ब्लैक कार्ड्स बच्चों छब्बीस के छब्बीस ही हैं, क्योंकि इसमें से तो कुछ रिमूव हुआ ही नहीं है, तो ये बन जाएंगे हमारे possibility of getting black cards Equal to twenty six upon forty six. Cancel कर देंगे, ये आ जाएगा थर्टीन, ये आ जाएगा ट्वेंटी थ्री, तो थर्टीन बाई ट्वेंटी थ्री बन गया। तो ये बने हमारे आंसर। ठीक है, तो इस क्वेश्चन में ध्यान क्या रखना है, जो कार्ड हमारे पास रिमूव हुए हैं वो जो जो रिमूव हुए हैं उनको माइनस कर देना। कौन से रिमूव हुए हैं एक बार फिर से बता देती हूँ। यहाँ से ये सिक्स कार्ड रिमूव हो गए हैं, क्योंकि उसने कहा है कि जैक को रिमूव कर दो, क्वीन कर दो, किंग कर दो रेड कलर के। तो यहाँ तक तो ठीक था। फिर काउंट जब रेड कलर का करेंगे ना तो वहाँ पर जो आप टोटल करोगे ना उस चीज़ का ध्यान रखना कि यहाँ पर जो ये बनेंगे रेड कार्ड वो ट्वेंटी बनेंगे, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना। तो बच्चों ये हुए प्रोबेबिलिटी के क्वेश्चंस। अब फटाफट से कुछ क्विज के क्वेश्चन देख लेते हैं उससे पहले कि हमारा टाइम कम हो जाए। और तो फर्स्ट क्वेश्चन ये है, the probability of getting a head when a coin is tossed once. Probability of getting head क्या होगी प्रोबेबिलिटी हेड की अगर एक कॉइन को एक बार टॉस किया जाता है। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास the probability of getting a number greater than two with a fair dice. Probability of getting greater than two क्या होगी? एक डाइस है, एक डाइस को उछाला जा रहा है तो उसमें टू नंबर आने की प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी? चलो अब इनके आंसर्स देखेंगे। देखो probability of getting a head, एक कॉइन को टॉस किया जा रहा है तो उसमें या तो हेड आ सकता है या उसमें टेल आ सकती है, क्योंकि एक हेड होता है उसमें एक टेल, तो टोटल आउटकम हो गई उसमें टू और हेड आने की हो गई वन, तो वन बाय टू हो गया यहाँ से प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग हेड, और ये ही क्या हो जाएगी प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग टेल, तो मतलब करेक्ट ऑप्शन बना बच्चों यहाँ से ऑप्शन ए। उसके बाद है probability of getting a number greater than two. अब डाइस में सिक्स होते हैं, मतलब one two three four five six, greater than two कहा है तो ये हो जाएगा थ्री फोर फाइव सिक्स, मतलब चार नंबर जो हैं वो दो से बड़े हैं, तो फोर अपॉन सिक्स हो जाएगा। तो जो पॉसिबल आउटकम्स हैं वो फोर और जो टोटल आउटकम्स हैं वो हैं सिक्स, तो टू टू ज़ा और टू थ्री ज़ा, तो टू बाय थ्री बना बच्चों, तो यहाँ से करेक्ट ऑप्शन बना ऑप्शन ए। तो अब ये तो हमारे सैम्पल पेपर से ही क्वेश्चन थे, बट ये क्या थे, हमने चैप्टर वाइज लिए थे कि जैसे प्रोबेबिलिटी है तो बच्चों हमने प्रोबेबिलिटी के ले लिए। अब कुछ बच्चे ऐसा चाह रहे थे कि हम एक सैम्पल पेपर उठाएं और उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस आते हैं ना उनको सॉल्व करें, ठीक है। तो अब जो हम पेपर डिस्कस करेंगे, मतलब सैम्पल पेपर का जो डिस्कशन करेंगे, वो कोई एक सैम्पल पेपर उठाएंगे और उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट चैप्टर्स के क्वेश्चन होंगे ना, वन मार्क्स के, फिर टू मार्क्स के, थ्री मार्क्स के, उस वे में हम उस पेपर को सॉल्व करते हुए जाएंगे, ठीक है। आप लोगों ने ये डिमांड करी है ना, मैं ठीक कह रही हूँ ना भाई हिमांशु, याद भी है नाम मुझे बच्चे का।
तो अपनी class अटेंड करना, कल की class में मिलेंगे लेटेस्ट सैम्पल पेपर के साथ, जो कि आजकल आपको पता है कि इम्पोर्टेंट हैं आपके आसपास, जो आपको पता चल रहे हैं कि ये वाले सैम्पल पेपर इंपॉर्टेंट है, तो वही सैम्पल पेपर हम लेकर आएंगे। मिलेंगे कल की class में। तो अपने पेन, पेपर, नोटबुक सब लेकर बैठना ताकि साथ के साथ आप लोग भी सॉल्व कर सकें। तो बच्चों मिलेंगे कल की class में, तब तक के लिए बाय बाय।